Hi friends, आझ हम लोग पढ़ने वाले हैं HELLO ELKN का रशायनिक गुन ठीक है? यहाद कःफ आपका HELLO ELKN का 7th lecture होगा हमलोग लक्षर कर चुके हैं जिसमिंग हमलोग पिछ्छी लक्षर में डिस्कस किये थे HELLO ELKN बनाने की B थी है इसमें हम नोग दो लक्षर किये थे पार्ट नार पार्ट टू करके ठीक है यह आप उस लक्षर को नहीं देखे हूँ तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से देख सकते हो यह प्रेट में जाकर देख सकते हो चलिए, तो यह आपका हैलो एलकेन और फैर इरीन का अलग्चर नमबर सेवे ने द्याम रखेगा, इसमें हम पढ़ेंगे एर, हैलो एलकेन का रसाइनी को, ठीक है, इसमें हम तीन चीज पढ़ने वाला हैं, इसमें पहला, नाभी काड़गी, नाभी काड़गी अभी के लिए, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं, नेव के लिए ख्लिक, सबसीच्वेशन, रियक्षिन, इसी को हम सोट में कहते हैं, एस एन रियक्षिन, पढ़ेंगे अब, पहला तो यह हो गया है, दूसरा में हम पढ़ेंगे, नमबर टू, और वी लोपन अभी किरिया, वी लोपन अभी किरिया, जिसका हम हिंदी में कहेंगे, एंग्लिश में कहेंगे, इल्मिनेशन रियक्षिन, इल्मिनेशन रियक्षिन, ठीक है, और तीसरा, हम लोग पढ़ेंगे, रियक्षिन विथ मैटल, रियक्षिन विथ मैटल, इसको हिंदिंगैंस के साथ अभी किरिया, धाथू के साथ, अभी किरिया, इसमें आपका गरिवनादरर, यह जाएंट आएगा, उच्छरे एक्सिन इसमें घिया आएगा, चलिये, पहला हमारे पास ना भी काड़गी प्रतियस्थापन अभिक्रिया यानिके निकलियोफिलिक सबसेचेशन रियक्षन दूसरा है आपका बीलोपन अभिक्रिया यानिके इलिमिनेशन रियक्षन और तीसरा है आपका रियक्षन वीथ मेटल यानिके धातू के साथ अभिक्रिया चलिए तो प्रूलिखिए और लिखने के बाट हीँ डालिएगा नाभी काड़गी परतियस्थापन अभीक्रिया छलिए तो कि अब भाऄिध एक टो इसन्छी cow इसोकिव चलिए नाभीकाड़गी परतियस्थापन अभीक्रिया क्या है देखो है है नाभिक अडिकी और नि 설 के तर्म है नुई पाल दाया हुगा छिसको में हिंदियों बोलते हैं नाभैक के स्ने ही को आच याद कीजिए इसी कम उलन réussेरी परउयन करते थे सबसे जैसन को हिंदियें बोलते हैं प्रतियस्थापन, प्रतियस्थापन का मतलब होता है कि एक जगह से दूसरे जगह चले जाना, ठीक है, प्रतियस्थापित हो जाना बोलें तो, इसके डिक्निशन की नर्बसंपली बात करें तो हम कह सकते हैं, वैसा अविक्रिया वैसा प्रती अश्थाप पन अविक्रिया जिसमें एक निवक्लियो फाइल आने से आने से दूसरा निकलियो फाइल बाहर निकल जाए उसी को हम बोलते हैं ना भी कारगी प्रती अश्थापन अभिक्रिया अब देखो यहां पर जो वर्ड है ना एनियू माइनस इस सिपकों सौर्ट में क्या बोलते हैं निकलियो फाइल बोलते हैं ना ध्यान रखना चलिए तो इस एक जांपल के बात करते हैं जैसे कि मानने जिए कि आपके पास आर है और यहां पर एक्स है हम सभी जानते हैं कि आर एक्स को क्या बोला जाता है इलकाइल हाइलाइट ठीक है इसको रियक्सन कराना है निकलियो फाइल मालों कोई निकलियो फाइल आ रहा है यहां पर क्लियर अब यहां निकलियो फाइल यहां पर आए और इसके आने से यहां पर कोई सॉल्वेंट होगा कोई यहां पर आपको बिलाया कोगा हम जब डिसकर्स करेंगे कौन सा बिलायक यहां पर लेना है तो यहां बन गया आर एन यू- और पलस एकस माइनस कहने के मतलब है कि जो आपका एकस है न ये तो कोई है लोजन ही तो होगा सोचो है है लोजन क्या होता सबका सबसा निकलियो फाइल ही होता है न तो एक निकलियो फाइल आ रहा है और दूसरा निकलियो फाइल जा रहा है तो उसी को हम बोल सकते हैं कि वो जो अभि करिया है हिंदी में इंगिश में इसको सट में क्या बोल देंगे इससे न भी करिया है इसी को और अच्छा समद डिफाइन करना चाहे तो हम इसको लिखेंगे इंकॉमिंग के मतलब की आने वाला एंड आउट गॉइंग एंड आउट गॉइंग एससे बोथ आर ने के लिएओ फाइड बोथ आर ने के लिएओ मतलब है कि इनकॉमिंग एंड आउट गॉइंग एस्सेष आने वाला एस्सेष और जाने वाला एस्सेष दोनो जसा होना चाहिए इनरी फिलियोफल होना चाहिए तब हम भोलेंगे कि वह जो अभी है और प्रमीं जो ले लो हम इसको किसी निव के लिए फाल मालो कि OH मानस के साथ रियक्शन करा दें ठीक है अब यह OH जैसे इसके पास आया तो यहां से CL लिव कर गया हट गया तो बन गया क्या और OH और प्लस क्या CL मानस इस और OH को हम क्या पढ़ते हैं अलकॉहल सोचो यहां पे की स्पर्म में सेल मालों मानस है ना मंतंभम न्कीडियो फैल कि कंव धम फो एक न्कीडियो फैल जा रहा है देखं़ो उसी चीजे को यह नीड फैल जा रहे ना जा रहा है उसी को हम बोलते हैं लेभींग्रोeye वसी को क्या बोलते है लीविल ग्रूप ऐनी कि बाहर निकलने वाला को क्लियर मौन लेते हैं कि यहां पर अब के पास CH3 हो और यहां पर अब के पास CH3 के साथ ब्रोमीन हो हम यहां पर अटेक कराकर ले आएं किसको मौन लोग यहां पर CN- को लेकरा रहा है जैसे CN- यहां पर आया तो जैसे CH3 को यहां पर अटाइक किया तो यहां से ब्रोमीन लिव कर गया और जैसे ब्रोमीन लिव किया तो बना CH3 और फिर आपका क्या CN- और प्लस BR- इसको क्या पढ़ेगे बनां तो पता होने चाहिए हम आल्रेडी डिसकेस कर चुके हैं लेक्षे नंबर 5 और फ्रों क्या होता है ने कि ना भी किस नहीं और प्लस नहीं क्या होता है इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं तो इस बात को धियां रहें ने जो हटेगा उसको बोलते हैं living group, जो आएगा उसको बोलते है ने के लिओ फाल, जो हटा गा उस उधर गया, तो वह किस फर्म है ने पिलो फाल है, चलिए, तो इरहाब का SN reaction, SN reaction भी दो तरह का होता है, SN reaction भी दो तरह का होता है, एक होता है SN1 और एक होता है SN2, तो इसको note कीजिए, फिर आगे चलते हैं, पहले इसको note कीजिए आप, चलिए, एक question है, भ्याँ रखना, question कह रहा है, कि निम्न में, SN1, SN2 देखें, पहले question देख लो, निम्न में, SN, निम्न को कर लो क्या दिक्कत है, निम्न को, SN, अभी किरिया के, घटते करम में, घटते, करम में, सजाएं, A number, RI, number B, RBR, number C, RCL, और number D, R, F, आपके पास, चार उपसें है, प्रेमेंट, इस चारों में आपको देखना है, कि, SN1 के रिये में, कौन सबसे जली दिखाएगा, कौन उसे कम, फिर उसे कम, सबसे कम, घटते करम में, सबसे करना है, तो सोचो, RI है, RBR है, RCL है, और RF है, clear, फ्लोडीन, क्लोडीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ऐसे लिख लो, फ्लोडीन, क्लोडीन, ब्रोमीन, आयोडीन, क्या बर दिक्कत है, विच को हम, यह निकुलियोफाइल को सबसे अटेक करा रहे हैं, clear, समयना बात को, सब निकुलियोफाइल यहाँ पर अटेक करेगा, और बन जाएगा, RNU, R plus F minus, R NU plus C L minus, R NU plus B R minus, अब बताओ, इचो लिविंग ग्रूफ जो आपका लिवि क्या हुआ है, F minus है, P C L minus है, B R minus है, R minus है, R minus है, आप सुचो कि वह क्यों हटा, बहलो कि आप कहीं पर बैठे हुए हो, बात को समझे ना, आप कहीं पर बैठे हुए है, कोई जॉब कर रहेगा, आप मान लेते हैं, तो आप को वहां से क्यों हटा आएगा, या आप वहां से क्यों हटा होगा, उस जॉब को तुम क्यों छोड़ोगे, बहलो, सुचो इस बात को, जोब को क्यों छोड़ां क्यों छोड़ना चाहता है छोड़ रहा है को आप इस ज़ोड़ते हो जोड़ते हो लिए हैं दुसरे जगह जॉब करना चाहते और उस सिल्म कंसे अधिक सखेविम ряд हो गया सेॉडे करते हैं जो हटेगा तो हटने के बाद stability जिसमें होगा F मानस C L मानस B R मानस I इसमें जो सबसे अच्छा इस्टेबल होगा इसमें जो सबसे अधिक इस्तिर मासूस करेगा वह उतना जल्दी हट कर बाहर निकलेगा उतना जल्दी SNF करिया दिखाएगा बहलो तो सोचो कि fluorine, chlorine, bromine, iodine सब पे समाने साइज है, सब पे electron है fluorine का साइज छोटा होता है कई हम ग्रूप में चलेंगे तो साइज डिसकस करेंगे और प्रियूड में चलेंगे तो Nichडिपटी की बात करेंगे तो fluorine, chlorine, bromine, iodine में सब दिष्टरिपूूट मँने सब्दक्राम्पोल्म³ दिस्स्ट्रेबूट कर देगा, सब को बिष्तारित कर देगा, तो जो अपना अपना उलेक्ट्रोन लेकर आया है, तो इसमें, इस्टेबुलिटी कौन महसेश कर रहा है? आयोडेणी नो? चुक्कि साइस बरा है, वो ilной को पुड़ अब्स्तारी की होगो ακ 20 एक जर फ्लोडिंग के छोटा एलेक्टौन हाय लेकिन इस्तिर नहीं वो सच रहे है कि किषी उज्वी गिश्व्री दे एक इंस अचना है इस चारू में सबसेईस्टेवल कौन है I minus, उसके बाद BR minus, उसके बाद CL minus, उसके बाद F minus, और यही order है आपका क्या है, living group का, live करने वाला group का, वैसा group जो हटने के बाद, वैसा group जो nucleophile आ रहा है और वो हट रहा है, उसको living तो कहते हैं, यह nucleophile हाई, बट उसमें जो stable होगा, जो इस्तिर होगा, वह उतना अच्छा SN अ हैगा, आई न, हाड़ाई वाला, तो रहना तो हटेगा, ऐसा इसलिए हो रहा है, ऐसा इसलिए हटना चाहरा है, ताकि वह उस फर्म में जाएगा, तो stability उसको मिल जाएगा, उसको कुछ दिक्कत नहीं कि उसको, stability में उसको और गे नहीं है, यहाँ जो भी reaction होता है, यहाँ होती है, तो उसका एक ही purpose है, stability, इस्थिरता, ऐसी reaction हो रहा है, उसको राप्त होने वाले product stable है, तो समझना, reaction फुल्फिल कर रहा है, अच्छा हो रहा है, दिहान रखना है इस चीज़ को, चलिए, इसमें सबसे ज़्यादा है, SN1 कौन दिखाएगा, A, उसके बाद B, उसके ब living group में, तो I minus BR minus CL minus, और के, F minus, clear, चलिए, तो इसको नोट को यह फिर्म लाएँ, चलता है, जलते, चलो, तो जो आपका नाभी काड़गी जो प्रतिस्थापन अभी क्रिया है, देखो, यह दो तरह से होता है, प्रतिस्थापन अभी क्रिया, देखो, यह दो तरह से होता है, ठीक है, पहले वाले को बोलते हैं हम, एक आन्मिक नाभी काड़गी प्रतिस्थापन अभी क्रिया, इसी को कहायाता है इंग्लिश में, इूनी मोलेकुलर, इूनी मोलेकुलर, निकलियोफिलिक, सब्सिचेशन डियक्शन, क्लियर, अब आजाओ, दूसरा जो होता है, पहला तो यह हो गया, दूसरा जो होता है, वह होता है, द्वी आन्मिक नाभी काड़गी प्रतिस्थापन अभी क्रिया, प्रतिस्थापन अभी क्रिया, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं, बाई मोलेकुलर, निवकिलियोफिलिक, सब्सिचेशन, रिजेक्शन, देखो, इस उनी मोलेकुलरकुस, और निवकिलियोफिलिक सब्सिचेशन, देखो, यहां से निवकिलियोफिलिक सब्सिचेशन को तो आप बोल देखो, क्या, एसन, और इसन, और निवकिलियोफिलिक स यूनी मॉलेक्सन मतलब की एक नुद, एक नुद तो, SN1 रेक्शन बोल दते हैं, सौट में इसको, ठीक है, और इसको सौट में बोल दते हैं, SN2 रेक्शन, क्लियर, चोगी नियोकिलेफ्लिक्स, सबसे हिजियोसन को, आप SN तो बोले सकते हो, और वाई मॉलेक्विल्शन, दो मोली क्यूल इम्वाल होगा तो क्या बोलती हो हुआ से अन्ह टो इसको अंग्लिज है क्या भूलोगी तो नियक्लर्फिक अ है। सब्सेश्येश्यश्य bon Die reaction 600 में जैसेश्य है ठीक है चलेए इसको लिखने के बा monstr unterstützen केश्य का हेडिंग इामनीमॉलिल मेल में प्लिक सब्सेश्यश्य करा का भ्bolण सब्सेश्य इसन इसको हम कहते हैं इसन फन इसन होता चलिए तो पहला है हमारा SN1 reaction, SN1 reaction, SN1 अभी गये, आई यह इसकी बात कर लेते हैं, सबसे पहला चीज़, इसको अभी हम हिंदी में क्या बोले थे, एक आन्विक नाभी कार की, मतलब ही, कि इसमें एक आनू, इसमें जो होगा, एक आनू, इन्वाल्व होगा, इन्वाल्व होगा, एक आनू, इसमें, इन्वाल्व होगा, यनि कि भाग लेगा, आग नेक्स्ट, इसका जो reaction होता है, जो अभिकरिया होता है, यहाँ अभिकरिया, पर्थम कोटी की अभिकरिया होता है, reaction first order of reaction clear जब पढ़िएगा आगे इस फिजिकल के मिस्टी में तो क्लास्ट विल्द में केमिकल कानेटिक्स यह आप लोग पढ़ ले हैं साइद आप लोग पढ़ लियो शुच को तो हाँ पर देखना अब कुछ बताया गया होगा कि जो order of reaction होता है वह दो तीन तरह से होता है फर्स्ट अडर सेकिन अडर थार्ड जिरो अडर तो उसी में से एक निकल काया कि first order reaction जिसको महिंदी में कहते हैं प्रत्वन कोटी अवेकरिया नेक्स्ट आगे यह इसमें बात करें तो इसका जो दर होता है ध्यान रखना इसका क्या होता है जो दर होता है वह और एक्स यानिकी इलकाइल हाइलाइड पर निर्वर करता है इलकाइल हाइलाइड पर निर्वर करता है इसलिकी माल लिजे यह आपके पास आर है और यहां पर क्या है कोई एक्स है ठीक है और यहां पर हम किसी निवकिलियो फाइल को यहां पे डियक्सन कराना है यहां निवकिलियो फाइल आया और यहां से इस आर निवकिलियो फाइल आड हो गया और प्लस एक्स माइनस बाहर होगे, ठीक है, आप इससे पूछें कि इसका rate क्या है, तो आप क्या कहोगे, कि Rx का सांधरन, Rx का concentration, और फिर nucleophile का concentration, इसी में कहता है, कि इसका जो दर होता है, जो इसका rate होता है, वह सिर्फ और सिर्फ Rx पर depend करता है, clear, new के लिए वह फाइल पर depend नहीं करता है, जब Rx पर depend करेगा, इसके हम order निकाले हैं, तो हम कर सकता है, कि सिर्फ इस पर depend किया, नहीं कि 1, प्रस इस पर किया नहीं, 0, order is equal to 1, 1 हो गया, तो प्रत्थम कोड़ी नहीं हो, कि 1st order हो गया, ठीक है, तो कहने के मेरा मतलब हैं, कि इ जदि आप इसके concentration को बढ़ा दो, घटा दो, इसके सांद्रन को आप बढ़ा दो, घटा दो, तो क्या rate पर कोई परभाव पढ़ेगा, बिल्कुल नहीं पढ़ेगा, चुकि rate, depend कि इस पर कर रहा है, इसके rate को double करो, तो rate double, directly proportional to head, ना, इसके rate को घटाओ बढ़ाओ, तो इस rate पे, इस SN1 reaction के rate पर कोई परभाव नहीं परेगा, और सोचो, कि आप प्रत्थम को टीक अविकरिया है, मतलब है, इस इको में यहाँ पर एक point लिखते है, क्या rate determine अविकरिया के stable rate, determining reaction है, ठीक है, मतलब है, इसका दर आप find कर सकते हो, इसका दर आप, दर, इस सब्सक्राइशा लिख लो, अभी किरिया का दर ग्यात हो सकता है, और ही जो ग्यात हो सकता है, वो कौन सा order दर आया, first order आया, बास समझ रहे हैं न, चलिए, जब रिडिट रमाइनी, इस टेफ है, इस टेफ में होगा, जो कि इसे की आप इसे की मान लिचे, कि हमारे पास, कोई बाइक से जा रहा है, ठीक है, ऐधि कोई बाइक बहुत तेजी से जा रहा हो, तो कि आप उसका रेडियो पता कर पाऊंगे, किस स्पीट से जा रहा है, बट वही दिक पुई भी भ्यक्ती दीरे-दीरे बाइग चला कर जा रहा है। ठीक है, एक नॉर्मल सीचुएसन में तो आप उसका रिट बता सकते हो कि नहीं यह 40 के स्पिट से जा रहा है, 50 के से जा रहा है। उसका rate find करना मस्कील है, ध्यान रखने हैं चैशे को, तो जो एकसन होता है, जब slow step में होगा, तो इसको rate को टर्माइन कर सकते हैं, और उसी टर्माइन करने के फ़ल सरुफ मरें पदा था है कि फॉस्ट टर्माइन एकसन है, clear, इसका जो अभिक्रिया मध्यवर्ती होता है, अभिक्रिया मध्यवर्ती, इसका जो अभिक्रिया मध्यवर्ती होता है, वह कार्बो कटैन होता है, वह कैसा होता है, कार्बो कटैन होता है, इसका जो अभिक्रिया मध्यवर्ती होता है, वह कार्बो कटैन होता है, इसका जो अभिक्रिया मध्यवर्ती होता है, वह कार्बो क होता है मतलब है कि जो इसका बीच का स्टेफ होगा जो बीच का सिज्वेशन होगा वहां कैसा होगा कार्गोटैन होगा तो हम क्या बता हैं जब आपको डिसकस के थे अभिक्रियम मदिवर्ती वहां पर आपको क्या बताए थे कार्बोंग्राइन के बारें बताए थे कार्बोंग्राइन के बारें बताए थे कार्बीन के बारें बताए थे तो वहां पर क्या बताए थे कर्दी कार्बोंग्राइन की हिए ज्यांदेबता है वहां पे इस्थारत्य के चछ़प forte किये थे तो लिए enormating की आभी कडिया मधिवर्ती जितना ज्यादा आइश्टिबल तो रिय..! नेरेक्षन का जो फ्रोड़क्ट वह उतना ज्यादा इस्टिबल इस मुद्दा इस बहा इंब मैं कारबोकेटाइन की जो quandous ज है वह जिएो ज्यादा उसका जो रीट होगा ओडिय recuper उतना जादा उतना ज्यादा उपांड डिसके ही कारबोकेटाइन कि कारबोकेटाइन जितना ज्यादा एस त्मॉल उतना brarبो की या होता है कारबीन क्या होता आर फी रिडिकल क्या होता है तो ऊंपनों जपळब हम सब्सक्राइब के हम मैं एक पास कुछ इस तरह से है c h3 और c और c और यहां पर के पास मांग लोग की c l है इसको हम रेक्शन करा दिए एक निप गिलो फैले लेते हैं मालेते हैं कि o h- है clear यहां हमको बन गया c और फिर ऐसे कर लो इसको c h3 c और o h और प्लस के हो गया c l minus हो गया कि ठीक है दो कैसे इसको सुचते हैं देहां दो यहां पर यह कार्बन इस कार्बन के साथ तीन c h3 है तो c c h3 c h3 c h3 और यहां पर क्या हो गया c l हो गया और प्लस o h- इसकी मेगनियम की बात कर लेते हैं किसकी बात कर लेते हैं मेगनियम की इससे आपको पता चाल जाएगा कि कार्बो कड़न कैसे बनेगा और कैसे इसका रेट पर असर पड़ेगा तो सुचो जा इसको और छुटा कर लो चुकि काफी आगे जाने वाले हम लोग ओएज माइनस अब इस ओएज माइनस को आपको अटक कराना कैसे अटक काईएगा देखे यदि आप इस ओएज माइनस को इस फॉंट से अटक करा नहीं पाहोगे क्यों चुकि यहां पर इस क्लोडिन खड़ा है क्लोडिन भी तो ऐज जटे ज़ेकिनिक विलिए फैल है ना ओएज माइनस आएगा से इसे क्लोडिन के पास तो क्लोडिन कहेगा कि तुम कि इधर आ रहे हो हम तो हैं ही इस कार्वन के पास और इस तुम रियक्शन तो करा चुके हो तो इस ओएज माइनस का फरज बनता है कि इस कार्वन के पास क्या करें आई एटमेटिक आ जाएगा तो इधर से तो आएगा नहीं इसको पहले यहां पर रुख दिया गया चोई क्लोडी ने बोलेगा कि इसका नुग्लियोफाइल का लेगा पर तो हमाई तुमको आने क्या हो सकता है तो इधर यह तो सामने से तब आएगा नहीं अब जो होगा वह सुचेगा कि हम इधर से चलते हैं इधर से चलेगा तो इसको देखो CH3 आपको दिखाई दिया नौ सी एच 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 बल्क बराव सा ग्रूप है यह और आके चल जाओ तो CH2 CH3 कर दो एक कर सकते हो कोई दिकत नहीं है मतलब मेरे कहने का मतलब यह है कि इधर स सामने से जाएगा ना इधर से जाएगा चुकि CH3 है ठीक है बल्की ग्रूप है तो इसको यह जाने नहीं देगा चितना ना भी रहना कि जाएगे नहीं तब क्या होगा जब इधर से भी नहीं जाएगा तो सोचेगा कि इधर से जाते हैं तो इधर भी CH3 इधर से भी नहीं तो इस case में क्या होगा चुकि दोगो ऐसा इसलिए बत बोल रहा है ना इस CH3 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 समझ रहे होना बात को तो इतना ज्यादा एक complicated है इतना ज्यादा ज्यादा जो आपका ये group है कि इस OH- को अपने पास आने ही नहीं देगा अब OH- को तो अटाइक करना है तो उसको हम कैसे सोचते हैं तो हमको ये देखने को मिला कि OH- तो आएगा इसमें कोई संदे नहीं बट OH- आएगा इसमें कोई आपको शग नहीं है लेकिन क्या होगा कि पहले CL- यहाँ से निकाल जाएगा बास समझ रहा हो नो और जैसे इसपे से CL- निकलेगा तो यहाँ बन जाएगा CH3 CCH3 और CH3 और जब निकल गया तो इसपे पलस चर्च देखो तो यह कारबोकेटन बना बोलो अब आएगा OH- अब क्या आएगा OH- अब तो OH- जैसे इस पलस को देखा इसको खुसी का ठीक आना रहा गया देखो अब इसको तो इससे बड़ी खुसी क्या चाहिए चिए पलस चाहिए अब यहाँ समझेगा कि चलो हम इधर से भी अटेक करना इधर से भी अटेक करना इसके पास दो-दो कंडिशन में लिए कि को दिखना तब दो प्रोडेक्टम को मिलेगा एक सी एच त्री एक सी एच त्री और सी एच त्री और सी एच इधर से अटाइक कर लिए मतलब है कि जिहां जिस तरब से क्लोडी निकला और एक समभ fase आज जिए यहां जिए पीज़िएं तो द्यान देना जिए जहां से क्लॉडी निकला जहां से क्लोडी निकला वहीं से पे जुड़िए अटाइक धांसन उसको क्या बोलते है और धान देन सब्रम्राण Is releases को किया पिछे से ट्रइक किया कि इसको बोल देते हम इस प्रोड़क्ट को इन भर्जन यह आपका स्टेडीयो क्यमेश्टरी की चफ्चा होगा ही इसमें यह आपका रीटेंसन और इहां क्या बन गया आपका इन भर में दोनों मिला दोनों का मिक्चर हो गए तो हम बोलेंगे कि इस दोनों मिक्चर को हम एक साथ बोलते हैं, रिस्मिक मिक्चर, क्या बोलते हैं, रिस्मिक मिक्चर, हिंदी हैं बोलेंगे रिस्मिक मिस्रन, रिस्मिक मिस्रन, और जो परक्रिया होती है न, इस परक्रिया को, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, रिस्माई जेसन, इस परक्रिय क्या बोलते हैं और इसको हिंदी में बोलते हैं रिस्मी करन तो कई बार आप से जा मैं इस वाल को उच्छा जा जोगा है कि रिस्मी करन से अब क्या समझते हैं तो आपको लिखना होगा कि जब हम कार्बो कटैन को यानि कि असे अंपर में किसी निक एक्योवाइल को एक करेगे तो कारबो क्रैन बनेंगा और वहाँ से निकलियो फाईल को दो तरह से अटैक हो सकती है एक इन भरजन बनेगा एक हंपे और आपका आर्च Eb가 नेक एकश आपया किenne आपको और अइपका और आपका निकलियोवाइल को लिए आपकों क्या बोले तो उस्ट है इसी तारें dirt ऑप्राइगा इसी पर सब्सक्राइब ऑक टॉस्ट हो यह ट् mosquito है ही त्ट्टीवेगा किया इक तॉस्झ सब्सक्राइब ऑने से यह ज़ें तो यह एक सबस्टांस पर डिपेंड किया तो आपकी सबस्टांस पर डिपेंड किया तो उसी को बोलते हैं कि एक चीज पर डिपेंड किया मतलब कि ओडर इस इक लड़ डिपेंड कि चलो तो इस बात में द्याद डखना कि इसका रिपेंड कि क्या चैन जादा कार्वो के टायन की एस्टिबिलिटी ज्यादा तो इसका जो एसन वन रिएक्षन का जो रेट होगा या भी क्या होगा ज्यादा यानि कि सबसे जल्द जल्दी आपका 3D दिखाएगा कार उसके बाद 2D उसके बाद 1D चलिए इसको मुझे फिर इसमें से एक और 2000 कोशन कर रहत हैं कि फिर लोगा की चलेंगे ध्यान रखना इस चीज़ को चलिए तो महलेते हैं कि हमारे पास CH 3 CH CH 3 और यहां पर CH 3 हो और यहां पर CL मालो यह एक्स हो और फिर CH 3 CH X और CH 3 CH 3 CH 2 X और CH 3 आप से पूछा जाए कि इस चाड़ो में कौन SN1 रिक्षन सबसे पहले दिखाएगा तो आप डूड़ो कि इस चाड़ो में जो कार्बोकटान सब में बनेगा इसमें से कौन सा कार्बोकटान एस्टेपल होगा आप पता करेगा कि यहां से एक्स निकलेगा तो थ्री डिग्री काना गुटा ने मिले इस से निकलेगा तो टूडी मिलेगा इस से निकलेगा तो वन डिग्री मिलेगा वही थो में आप मतलब है कि सब्सेuciónम टर्थी डिग्री वाला देखा है इस थे पलेटी पर उसके बाद ट्यग्री के फिर उसके बार किस्की पूझ कर सब कूलेर ऐसा रचा अप से यदाम मे CH CH2X और फिर CH3 CH3 और फिर आपका यहाँ पर X और एक और लेते हैं मानों लोगे चलो एक ही साथ सब को ले लो C CH3 3 X और फिर आपके पास इसको A नमबर देओ और इसको B नमबर इसको C नमबर इसको अच्छा से लिखे है तो रहाँ सब C CH3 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 X नमबर D CH3 CH2 X आपको बताना है कि इस चारों में सबसे जल्दी के एसना ने आवन दिखाएगा तो आपको पास चलिए और कि अ modular है यहां सा निकल ceramिये का कारबोग्राइन यह एंपे बनेगा यहां तो कारबो के टायन कैसा है यहां जी इसे निकालों का यहां कैसा तुडिक्री यहां कैसा इस्टिबिलिटी तो यहां से एक निकालों कि आ जो करदके की बात हो रही उसके बात करते हैं जिसका कारबोगटन के इस्टिविटी अदेख उतना अच्छा है सिनमा नोग मतलब है कि याद की जब महां पर डिसकास कराएते हैं कि सबसे अधिक इस्टिविटी होती है थिर डिगरी की कि इधी यरायLi कॉलता है तो कि असले कारबोगोटन की उसके बाद आपको कारबोगटन उसके बाद आपके पास ट्उ ड्क्रविक उसके एस सब मीए कौन सबसे ह्तिक एका तप देख रहे को देखो कि डिक आतर थिर सबसे आगे उसके बाद कौन है बेंजाली तब मेंजाली तो इसमें ही नहीं बट इलाइलिक है कौन सा ऐसी अब इलाइलिक क्या होता है हम डिस्कस करा चुके है कि जब है लो जान ग्रूप जिस कारवन से टैच हो वह कारवन इस पी थृओं से आगे वाला गारवन कैसा हो इस पी डोसी है लाइड को तो हम बोला करदे ना एलाइलिक है लाइड याद कीजिए और यहां पर जो क्रूपोग राइंज हो गया इसको क्या बोल दी हमें लाहरी करवुगे तो सी उसके बाद क्या होगा अपका ए और फिर बी सबसे अधिक एसे नमान दिखाएगा आपका सी किसका इसके बाद ए उसके बाद बी उसके बाद डी चलो एक और कुछ ने लेते हैं मांगो कि कहां पर इन नंबर में और सी एजटू और एक सो और यहां पर आपके पास अज़ां है सी एज थ्री और सी एक सो और फिर इस द्रीश और एक सिएज ट्री देखो तो यहां सटाओके तो क्या होगां जिए इस पर पलस आएगा नहां डेखे सब्सक्ड खोर एके बंचयी खरान्या अशय की डिक्राफ हो अहिसफ सीध है के लिए फैत इसन संका लेकाइव सब्सक्राइगा इसको भी push when अब का हीजाइब के लिए और पुछ से जाते हैं चलिए तो इस्को नोट की है यह आपका SN1 reaction पूरा डिटेल्स में हम लोग अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे SN2 थैंक्यो